आप में से एक स्टूडेंट ने हमें व्हाट्सएप पर ये प्रॉब्लम भेजा था, तो आज की इस वीडियो में इसी का हम लोग सॉल्यूशन देखने वाले हैं। तो यहाँ पर हो जाएगा zero point three two two divided by, अब 0.322 और 4.444 इनको ऐड कर लेंगे तो 4 और 2 ये हो जाएगा यहाँ पर 6, फिर से 4 एंड 2 तो 6, फिर यहाँ पर 4 और 3 तो 7 और पॉइंट लगा के 4 और 0 यहाँ पे हो जाएगा 4। अब देखिए जो न्यूमरेटर वाला पार्ट है पॉइंट के बाद इसमें भी 3 डिजिट है और जो डिनोमिनेटर वाला पार्ट है उसमें भी पॉइंट के बाद 3 डिजिट है। तो अगर ऊपर नीचे हम लोग 1000 का मल्टीप्लाई कर देते हैं, ऊपर नीचे 1000 का मल्टीप्लाई कर दें तो यहाँ से पॉइंट गायब हो जाएगा। तो पॉइंट गायब होने के बाद ये कुछ ऐसा दिखेगा, 322 डिवाइडेड बाई 4766 यानी 4766। दोनों ही नंबर 2 से डिविजिबल है इसलिए 2 से काट लेते हैं। तो 2 से एक बार में 2, फिर 6 दूना 12, फिर 1 से, तो 161 आ जाएगा न्यूमरेटर में। और इसको भी कर लेते हैं, 2 से 2 बार में 4 आ जाएगा, 3 दूना 6, एक बचेगा 16, 8 दूना 16, 3 दूना 6। अब फाइनली 161 को हमको 2383 से डिवाइड करना है, तो 2383 इससे डिवाइड करेंगे 161 को। तो सबसे पहले तो पॉइंट लगाना पड़ेगा, तब जीरो बढ़ेगा। अब देखिए बाहर अभी 2000 से ज़्यादा है और अंदर वाला 1610 है, अभी भी छोटा है, तो एक और जीरो आएगा, तो यहाँ पर भी पॉइंट के बाद जीरो लगाना पड़ेगा। अब इधर है 2000 समथिंग और इधर है 16000। 2000 का 8 गुना 16000 होता है, लेकिन 2000 के साथ अभी इधर 383 भी है, इसका मतलब 8 बार में तो होगा नहीं, तो 7 बार में चेक कर लेते हैं। मेरे ख्याल से 7 बार में भी नहीं जाएगा, तो पहले हम इसको 6 बार में चेक करते हैं। 2 3 8 3, 6 बार में अगर चेक करते हैं, 6 से 3 बार में 18, 6 अट्ठे अड़तालीस और एक उनचास, 6 तीन अट्ठारह, अट्ठारह और 4 22, 6 दूना बारह दो चौदह। हम्म, तो 6 बार में ही हो पाएगा, तो 6 बार में ये आ जाएगा 14,298। तो 10 में से 8 जाएगा 2, फिर 9 में से 9 जाएगा 0, फिर 10 में से 2 जाएगा 8, 5 में से 4 जाएगा 1। फिर से 0 लगाएंगे, ये 18,000 समथिंग हो गया। तो अब ये 7 बार में चला जाएगा। अब ये मेरे ख्याल से 7 बार में चला जाएगा। तो 7 बार में चेक करते हैं, 7 में 3 का मल्टीप्लाई 21 हो जाएगा, दो बचेगा, सात बटे छप्पन और दो अंठावन हो जाएगा। फिर पाँच बचेगा, सात तिया इक्कीस, पाँच छब्बीस, सात दूना चौदह और दो सोलह। तो दस में से एक जाएगा नौ, ग्यारह में से आठ जाएगा तीन, नौ में से छः जाएगा तीन और इधर सात में से छः जाएगा एक। फिर से जीरो लगाएंगे तो अब लगभग पांच बार में चेक करते हैं, पाँच तिया पंद्रह, पाँच बटे चालीस, चालीस और एक इकतालीस, पाँच तिया पंद्रह और चार उन्नीस, पाँच दूना दस, दस और एक ग्यारह, बस इतना ही रहने देते हैं, zero point zero six seven five. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, zero point zero six seven five.